नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi. एक और वीडियो में आपका स्वागत है। Michigan स्टेट ऑफ यूएसए की फ्लिंट वाटर क्राइसिस। देखिए, वैसे तो यूएस का एक स्टेट है Michigan, उस स्टेट Michigan में एक सिटी है फ्लिंट, वहां की ये वाटर क्राइसिस है और काफ़ी पुरानी वाटर क्राइसिस है, रिसेंटली कुछ वजहों से न्यूज़ में रही है। लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पे हम इसके बारे में पढ़ क्यों रहे हैं? देखिए, एनवायरनमेंट हमारे यूपीएससी के सिलेबस का और किसी भी एग्जाम के सिलेबस का एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आप चाहे यूपीएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या किसी भी और एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, एनवायरनमेंट से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके सामने आते रहते हैं। तो केस स्टडीज में कोट करने के लिए या एनवायरनमेंट में किसी एक ऐसे पर्टिकुलर केस को कोट करने के लिए जहां पे जुडिशरी ने इन्वॉल्व होके सिटीजन्स को एनवायरमेंटल राइट्स दिलाए हैं और कहीं ना कहीं उन राइट्स के लिए सिटीजन्स खुद लड़े हैं, उसके लिए परफेक्ट एग्जाम्पल है। इसलिए यहाँ पे मैं 10 मिनट के अंदर आपको पूरा का पूरा इशू समझाऊंगा। तो सबसे पहले देखेंगे फ्लिंट वाटर क्राइसिस न्यूज में क्यों है, इसकी हिस्ट्री क्या है, कैसे फ्लिंट वाटर क्राइसिस फैली, लेड contamination कितना खतरनाक होता है, इसके कौन कौन सी बीमारियां एसोसिएटेड हैं, कैसे फ्लिंट रेजिडेंट्स कोर्ट में गए और कैसे उनके एफर्ट्स का उनको रिजल्ट मिला है। थर्सडे को, अभी रिसेंटली जो थर्सडे गया है, nine former officials who served in the state of Michigan in the US. आपको पता है यूएस में 50 अलग अलग स्टेट्स हैं और हर स्टेट अपने डिसीजन मेकिंग डोमेन में इंडिपेंडेंट है, ऑटोनॉमस है। उसके ऊपर केंद्र सरकार, यूएसए की जो केंद्र सरकार, उसका कोई कंट्रोल नहीं है, प्रेसिडेंट का कोई कंट्रोल नहीं है, अपने अपने डिसीजन मेकिंग डोमेन में वो ऑटोनॉमस है। तो ये जो state of Michigan in the US के 9 फॉर्मर ऑफिशियल्स के अगेंस्ट कुछ सजाएं सुनाई गई हैं, जिसमें स्टेट के फॉर्मर गवर्नर रिक स्नाइडर भी इन्वॉल्व हैं। चूंकि क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन चालू है फ्लिंट वाटर क्राइसिस में। Michigan की जो सॉलिसिटर जनरल है Fadwa Hammoud and Wayne County prosecutor Kim Elworth, इन्होंने बताया कि 12 महीने की कोर्ट प्रोसीडिंग्स के बाद, ज्यूरी प्रोसीडिंग्स के बाद 9 ऑफिशियल्स को 42 काउंट्स पे रिस्पॉन्सिबल माना गया है with respect to a series of alleged actions and inactions that created the historic injustice in the Flint water crisis. Flint water crisis के चलते जो फ्लिंट सिटी के लोगों को नुकसान हुआ, उनको इंसाफ देने के लिए 12 महीने की जो जुडिशियल प्रोसीडिंग्स चली, उसके बाद 9 ऑफिशियल्स के ऊपर चार्जेस लगाए गए हैं, प्रूव हुए हैं। 42 केसेस, 42 आप कह सकते हो गलतियों के लिए उनको रिस्पॉन्सिबल माना गया है। कहीं ना कहीं ये जो फ्लिंट वाटर क्राइसिस है ये बहुत पास्ट की क्राइसिस नहीं है, कुछ दिन पहले ही ये न्यूज में रही है, 2014, 15, 16, इनफैक्ट 17 अभी भी ये न्यूज में है। और आज भी जो फ्लिंट के लोग हैं ना, वो इस क्राइसिस के चलते सफर कर रहे हैं। The people of Flint they continue to the suffer from the categorical failure of public officials at all levels of government. जो कुछ भी फ्लिंट के सरकार थी, स्टेट गवर्नमेंट थी, उसने जो कुछ भी किया उसकी वजह से लोग आज की डेट में भी सफर कर रहे हैं और अकाउंटेबिलिटी इन ऑफिशियल्स के ऊपर नहीं आई है, अब अकाउंटेबिलिटी फाइनली आ रही है। अब देखते हैं पूरी की पूरी क्राइसिस क्या है। फ्लिंट एक बहुत बड़ा शहर है Michigan नाम के स्टेट में या प्रोविंस में इन द यूनाइटेड स्टेट्स। सबसे पहले यूनाइटेड स्टेट्स में देखते हैं कि Michigan है कहां पे। तो ये पूरा का पूरा यूनाइटेड स्टेट्स के अलग अलग जो स्टेट्स का नक्शा है वो नजर आ रहा है, और यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ Michigan नजर आ रहा है, बिल्कुल ही कनाडा की बाउंड्री पे। इस Michigan शहर में आपको यहाँ पे फ्लिंट सिटी नजर आएगी और इसके पास है डेट्रॉइट। और डेट्रॉइट के पास कौन-कौन सी लेक है? एक तो ऊपर की तरफ आपको लिख रही लेक ह्यूरन, एक नीचे की तरफ दिख रही है आपको लेक एरी। तो देखा जाए तो इस फ्लिंट शहर के लिए सबसे पास कौन से लेक का पानी अवेलेबल है, तो आप कह सकते हो लेक ह्यूरन का पानी अवेलेबल है। उससे थोड़ा दूर चले जाइए तो लेक एरी, उससे थोड़ा दूर चले जाइए तो लेक Michigan. तो बेसिकली जो फ्लिंट सिटी है, ये जो फाइव लेक्स है ना आपकी यूएसए और कनाडा के बॉर्डर पे जो पड़ती है, उस इलाके में पड़ता है फ्लिंट सिटी। तो फ्लिंट सिटी सबसे बड़ा शहर है Michigan यूनाइटेड स्टेट्स का। इसमें एक नदी बहती जिसका नाम है फ्लिंट रिवर। ठीक है भाई, यहाँ पे एक और शहर है जो कि इसका नाम है डेट्रॉइट। 2010 सेंसस के हिसाब से जो फ्लिंट नाम का शहर है, इसकी आबादी एक लाख से थोड़ी ज्यादा थी, लगभग एक लाख दो हजार, जो कि सेवेंथ लार्जेस्ट सिटी है Michigan में when it comes to population. आगे बात करते हैं, अब बात हुआ क्या है यहाँ पे। देखिए, फ्लिंट वाटर क्राइसिस आज से नहीं बन रही। फ्लिंट वाटर क्राइसिस आप कह सकते हो it was a crisis in making. बहुत ही लंबे समय से, लगभग सेंचुरी से ज्यादा से जो फ्लिंट नदी है वो फ्लिंट सिटी के थ्रू बह रही है और कहीं ना कहीं इस फ्लिंट नदी में जो भी लोकल इंडस्ट्रीज हैं, जो भी पेपर मिल्स हैं फ्लिंट सिटी की, वो अपना कचरा इस नदी में फेंकते थे। फ्लिंट सिटी के जो वेस्ट ट्रीटमेंट प्लांट्स थे, जो एग्रीकल्चर अर्बन रन ऑफ थे, लीचिंग लैंडफिल से टॉक्सिक्स, जितने भी प्रकार का कचरा, चाहे वो हाउस होल्ड के लेवल का कचरा हो, चाहे वो इंडस्ट्री के लेवल का कचरा हो, पेपर मिल के लेवल का कचरा हो, किसी भी प्रकार का कचरा हो, वो इसी नदी में फेंका जाता था। और कहीं ना कहीं फ्लिंट एक इंडस्ट्रियलाइज्ड बेल्ट को बिलोंग करता है। क्योंकि आप देखिए मिड ट्वेंटी सेंचुरी में फ्लिंट ही वो जगह थी जहां पे जो जीएम नाम की कंपनी है, जनरल मोटर्स नाम की कंपनी है यूएसए की, जिसका बर्थ हुआ था। ठीक है भाई, दो लाख पीपल इस फ्लिंट नाम के शहर में रहते थे। मिड ट्वेंटी सेंचुरी में बहुत बड़ी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री थी और यहाँ पे लोग ज्यादा रहते क्यों थे? क्योंकि इस ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में लोगों को नौकरियां वगैरह मिल जाती थी। तो बहुत लंबे समय तक फ्लिंट एक अर्बन इकोनॉमी की तरह डेवलप होता रहा, अर्बन सिटी की तरह डेवलप होता रहा और उसकी नदियां और गंदी होती गई, गंदी होती गई, गंदी होती गई। उसके बाद आप देखिए नाइनटीन एटीज़ में क्राइसिस आई और उस क्राइसिस के चलते दुनिया भर में ऑयल के दाम बढ़ गए। जो ऑटोमोबाइल के इंपोर्ट्स आते थे यूएसए में उनके दाम बढ़ गए। तो कहीं ना कहीं automobile industry of the USA को एक धक्का मिला। और चूंकि आपको पता है कि जो फ्लिंट नाम का शहर है यहाँ पे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री डोमिनेट करती थी, तो थोड़े दिन के लिए या कह लीजिए कुछ सालों के लिए ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री ठप पड़ने लगी। जब ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री ठप पड़ने लगी, बहुत सारे लोगों की नौकरियां चली गई। जब नौकरियां चली गई तो बहुत सारे लोग जो कि फ्लिंट में बाहर की जगहों से आके सेटल हुए तो वो फ्लिंट छोड़ के चले गए और कहीं ना कहीं जो इकोनॉमी थी फ्लिंट की वो टूटने लगी, जो कि इकोनॉमी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के दम पे चल रही थी और वो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री नीचे जा रही थी।
उसके बाद अगर आप देखोगे तो फ्लिंट सिटी की इकोनॉमी काफी लंबे समय तक खराब रही। 2011 तक आते आते जो फ्लिंट की इकोनॉमी थी बहुत परेशान थी। फ्लिंट एक कैश स्ट्रैप्ड सिटी बन चुका था एक समय पे प्रोलिफिक अर्बन सेटलमेंट के बाद अब फ्लिंट एक ऐसी सिटी बन गया था जिसके ऊपर बहुत डेप्ट था, 25 मिलियन डॉलर की डेफिसिट थी। तो भाई ये बोला गया कि इसको स्टेट कंट्रोल के अंदर लेके आओ। तो पहले जो फ्लिंट का एडमिनिस्ट्रेशन था इसमें जो बड़े बड़े प्राइवेट कॉर्पोरेट्स थे डोमिनेट करते थे, लेकिन जब ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री ठप हुई तब स्टेट को बुलाया गया। अब स्टेट में कौन आएंगे तो Michigan में पड़ता है, Michigan नाम के स्टेट में पड़ता है फ्लिंट सिटी। तो उस समय के Michigan के गवर्नर रिक स्नाइडर आए पिक्चर में। रिक स्नाइडर से पूछा गया क्या करें, रिक स्नाइडर ने बोला कि मैं कुछ करता हूं। रिक स्नाइडर ने एक इमरजेंसी मैनेजर को यहां पर अपॉइंट किया और इस इमरजेंसी मैनेजर को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई कि भाई जो फ्लिंट की क्राइसिस है, खासकर जो इकोनॉमिक क्राइसिस है, इसका कुछ सॉल्यूशन निकालिए। तो भाई ये जो इमरजेंसी मैनेजर है इसने सोचा कि कैसे ना कैसे करके कॉस्ट कट करते हैं, पैसे कट करते हैं। अभी पैसे कट करने के लिए इसने क्या रिकमेंडेशन दिया और क्या डिसीजन लिया गया 2013 में। 2013 तक पिछले 50 सालों से जो पानी आता था फ्लिंट सिटी में वो डेट्रॉइट से आता था। ठीक है भाई, अगर आप यहां पे नक्शे में देखें तो डेट्रॉइट आपको कहीं यहां नजर आ रहा है, ओके। तो यहां पे अगर आप देखो Michigan में तो डेट्रॉइट आपको कहीं यहां नजर आएगा और ये डेट्रॉइट बिल्कुल ही किनारे किसके, लेक ह्यूरॉन के। तो डेट्रॉइट से पाइप्ड वाटर आता था। ठीक है भाई, अब क्या बोला गया कि डेट्रॉइट से पानी ना मंगा के हम लोग सीधे फ्लिंट रिवर से पानी निकाल के लोगों के घर तक पहुंचा देते हैं। अब ये ये भूल गया कि फ्लिंट नदी कितनी गंदी है। बहुत सारे एनवायरमेंटल एक्सपर्ट्स ने, बहुत सारे जो इन्फॉर्म्ड सिटीजन्स थे उस समय के फ्लिंट के, उन्होंने स्टेट को बोला कि भाई इस फ्लिंट नदी से पानी लोगों के घर तक मत पहुंचाओ, फ्लिंट नदी बहुत गंदी है, डेट्रॉइट से पानी आ रहा है आने दो। तो ऑफिशियल्स ने क्या बोला कि जब तक लेक ह्यूरॉन से कनेक्ट करने वाली एक सस्ती पाइपलाइन नहीं बिछ जाती तब तक डेट्रॉइट से पानी मंगाना फ्लिंट एडमिनिस्ट्रेशन के लिए काफी मुश्किल है, इसलिए पानी तो फ्लिंट रिवर से ही लेना पड़ेगा। अब फ्लिंट रिवर से पानी लेने लगे पैसा बचाने के लिए, लेकिन फ्लिंट रिवर का पानी हाईली करोसिव था। जो भी पाइप वगैरह फ्लिंट नाम के शहर में बिछे हुए थे, जो कि हजारों घरों तक जाते थे, वो पाइप बहुत तेजी से करोड करने लगे, क्योंकि ये जो पानी था फ्लिंट नदी का बहुत करोजिव था। इसमें बहुत सारे आयंस, बहुत सारे अनट्रीटेड ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक वेस्ट, और ये जो पाइप्स होते हैं ना, ये पाइप बने होते हैं लेड के। तो जब वो फ्लिंट नदी का करोजिव पानी इन पाइप से फ्लो करने लगा, ये पाइपों से लेड छूट के म्युनिसिपल वाटर में मिलने लगा। आज की डेट में भी अगर आप देखो तो ये जो फ्लिंट क्राइसिस है, ये एक ऑनगोइंग पब्लिक हेल्थ क्राइसिस है जो कि 2014 में शुरू हुई ओके, क्यों शुरू हुई? क्योंकि पहले जो पानी सप्लाई थी वो लेक ह्यूरॉन से आती थी, अब फ्लिंट नदी से आती है। फ्लिंट नदी के पानी में बहुत करोजिवनेस थी, बहुत ऑयंस थे। उस करोजिवनेस के चलते जितने भी पाइपलाइंस थे वो पाइपलाइंस करोड़ हो गए और इन पाइपलाइंस को बनाया जाता है लेड से। ये लेड म्यूनिसिपल ड्रिंकिंग वाटर में पहुंच गया, ये ड्रिंकिंग वाटर से लोग नहाने लगे, इसको पीने लगे और भैया एक डिजीज फैला जिसका नाम था Legionnaire disease. ये Legionnaire disease एक प्रकार का निमोनिया है जो कि लेजियोनेला बैक्टीरिया की वजह से होता है। हजारों की तादाद में लोग बीमार पड़ने लगे। US Center for Disease Control and Prevention के हिसाब से अगर आप इस बैक्टीरिया को एक्सीडेंटली सॉलो कर लेते हो या फिर ये बैक्टीरिया हवा में और अगर आप उस हवा को ब्रीथ कर लेते हो तो ये बैक्टीरिया आपके पानी में पहुंच जाएगा और ये आपको बीमार कर देगा। तो भाई 2013 के बाद जो ये डिसीजन लिया गया था कि लेक ह्यूरॉन की बजाय पानी फ्लिंट रिवर से लिया जाएगा, 2015 में उस डिसीजन को बदल कर दिया गया और बोला गया कि नहीं भाई लेक ह्यूरॉन से ही पानी आएगा, ये फ्लिंट नदी वाला पानी नहीं लेंगे। लेकिन 2013 से लेकर 2015 के बीच में इतना डैमेज हो चुका था जिस डैमेज से आज तक फ्लिंट के लोग उभर नहीं पाए हैं। जनवरी 2016 में जो स्टेट ऑफ Michigan था इसने इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी और ये बोला सिटी के रेजिडेंट्स को कि म्युनिसिपल टैप वाटर से जो पानी आ रहा है उसको मत पीजिए। क्यों? क्योंकि भले ही अब म्युनिसिपल टैप वाटर से फ्लिंट नदी का पानी आप ना मंगवा रहे हो, आप ह्यूरॉन वाला पानी मंगवा रहे हो, बट प्रॉब्लम यह है कि उस फ्लिंट नदी के पानी के चलते इन पाइपलाइंस का लेड डिसइंटीग्रेट हो चुका है और वो लेड अब म्युनिसिपल वाटर में पहुंच रहा है और अगर आप लेड को कंज्यूम करोगे तो बीमार पड़ना तय है। एक आर्टिकल पब्लिश हुआ अमेरिकन वाटर वर्क्स एसोसिएशन में 2016 में। इस आर्टिकल में यह बताया गया कि जब यह डिसीजन लिया गया कि लेक ह्यूरॉन की बजाय फ्लिंट नदी से पानी लिया जाएगा, इस डिसीजन के कुछ हफ्तों के अंदर ही अंदर बहुत सी प्रॉब्लम्स आने लगी। रेजिडेंट्स कंप्लेन करने लगे कि पानी का कलर बदल गया है, टेस्ट बदल गया, पानी में से गंध आ रही है। 2014 मई 2014 में कुछ रेजिडेंट्स ने इन्वॉल्व इन्फॉर्म किया कि उनके बच्चों को रैशेज हो रहे हैं। लगभग 66% ऑफ द हाउस होल्ड्स में से प्रॉब्लम आ रही थी। तो प्रॉब्लम काफी बड़े लेवल की थी, क्योंकि देखिए लेड क्या है, एक मेल्ट भी हो जाता है हाई टेम्परेचर में, मेलिएबल होता है, हैवी मेटल है और बहुत बड़े समय से, बहुत लंबे समय से पाइप्स को बनाने में लोगों ने कहीं ना कहीं लेड का इस्तेमाल किया है। इसीलिए आप देखिए कि जो प्लम्बर नाम का शब्द है, प्लम्बिंग, प्लम्बिंग मतलब कि जो भी आपका नल, टोटी, बाथरूम वगैरह में जो नल वगैरह का काम होता है, शावर का काम होता है, इसको आप प्लम्बर या प्लम्बिंग बोलते हो। ये जो शब्द है ना, ये प्लम्बम से निकला है। प्लम्बम क्या है? This is the Latin word for lead. तो कहीं ना कहीं आज भी हमारे बाथरूम में ये जो बाथरूम के जो नल वगैरह लगते हैं, टैप्स वगैरह लगते हैं, इसमें लेड होता ही होता है।
ठीक है ना भाई। और अगर ये करोड हो गया तो ये लेड हमारे पानी में आ जाएगा और इससे सीरियस हेल्थ इंपैक्ट्स हैं। आदमी पागल हो सकता है, उसकी मौत हो सकती है, जो छोटे बच्चे हैं उनका ब्रेन डेवलपमेंट रुक सकता है, इन्फेंट्स का, यंग चिल्ड्रन का, फीटसेस, एक माँ के गर्भ में जो बच्चे हैं उनका ब्रेन डेवलपमेंट रुक सकता है, पूरी जिंदगी का इफेक्ट आता है, आईक्यू कम हो जाता है, फिजिकल ग्रोथ कम हो जाती है, एनीमिया की problem, hearing impairment, cardiovascular diseases, आपकी बिहेवियरल प्रॉब्लम्स, एडल्ट्स में high blood pressure, heart and kidney disease, reduced fertility, इस प्रकार की चीजें बहुत कॉमन है। बट यहाँ पे हाँ मेन चीज आती है, मेन चीज है कि भाई फ्लिंट के लोगों ने क्या किया। फ्लिंट के लोगों ने हार नहीं मानी, फ्लिंट के लोग सबके पास गए, city officials, state officials, federal agencies. कहीं ना कहीं जो यूएस की इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी है उसके पास भी लोग पहुंचे, बट कहीं ना कहीं इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी से जब उनको मदद नहीं मिली तो 2016 में कुछ सिटीजन्स और Michigan के ग्रुप्स ने मिलके सिटी और स्टेट ऑफिशियल्स को सू कर दिया डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ऑफ Michigan में। और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ऑफ Michigan में सूट करने के बाद, सू करने के बाद, उनके ऊपर लीगल केस चलाने के बाद फाइनली फेडरल जज ने, देखिए जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में होते हैं उनको भी फेडरल जज कहा जाता है। यूएस में फेडरल जज का कंसेप्ट ये है कि अगर आपको प्रेसिडेंट अपॉइंट कर रहा है तो आप फेडरल जज हो। तो नवंबर 2016 में फेडरल जज ने फ्लिंट रेजिडेंट्स का साथ दिया और ये बोला कि भाई वो घर जहां पे प्रॉपर तरीके से जो टैप है वो इंस्टॉल्ड नहीं है, जहां पे टैप में एक फॉसेट फिल्टर नहीं लगा है, जहां के टैप्स को, जहां की ड्रेनेज लाइंस को प्रॉपर तरीके से मेंटेन नहीं किया गया है, उनके घर तक आप बॉटल्ड वाटर की डोर टू डोर डिलीवरी करोगे। सबसे पहले तो ये बताया गया। फिर भाई कहीं ना कहीं बाद में एक और डिसीजन आया कि फ्लिंट सिटी के जो हजारों की तादाद के लेड पाइप्स हैं इनको स्टेट फंडिंग की मदद से इनको बदला जाएगा, जहां जरूरत है वहां पे टैप वाटर की कॉम्प्रिहेंसिव टेस्टिंग होगी, फॉसेट फिल्टर इंस्टॉलेशन लगाया जाएगा, लोगों को एजुकेशन प्रोग्राम दिया जाएगा किस तरीके से उनको टैप वाटर यूज करना है, किस तरीके से नहीं यूज करना है। समर के दौरान जब लेड मेल्टिंग की प्रॉब्लम ज्यादा हो जाती है तो फ्री बॉटल्ड वाटर लोगों को बांटे जाएंगे, कॉन्टिन्यूड हेल्थ प्रोग्राम चलाए जाएंगे ताकि लोगों की हेल्थ को प्रॉपरली मॉनिटर किया जा सके। कहीं ना कहीं ये जो कुछ भी बोला गया नवंबर 2016 में जो जजमेंट आया और उसके बाद मार्च 2017 में जो जजमेंट आया, नवंबर 2016 में जजमेंट ये आया implementation of door to door delivery of bottled water, और मार्च 2017 में जजमेंट क्या आया कि भैया हजारों की तादाद में जो लेड पाइप्स हैं उनको कहीं ना कहीं आप रिप्लेस करिए, कॉम्प्रिहेंसिव टैप वाटर टेस्टिंग करिए, फॉसेट फिल्टर इंस्टॉलेशन करिए। इन दो जजमेंट्स के बाद भी पूरी तरीके से टास्क कंप्लीट नहीं हुआ है, क्योंकि कहीं ना कहीं this is a work in progress, अभी भी जो सरकार है वो इसको कर रही है। तो कहीं ना कहीं नवंबर 2016 में जो जजमेंट आया और मार्च 2017 में जो जजमेंट आया, उस जजमेंट को इंप्लीमेंट करवाने के लिए भी जो फ्लिंट रेजिडेंट है वो आज भी लड़ाई कर रहे हैं और इसीलिए ये चीज़ न्यूज़ में है। तो ये जो फ्लिंट वाटर क्राइसिस है ना, इसको आप इन्वायरमेंटल ज्यूरिस्प्रूडेंस में कहीं पे भी कोट कर सकते हो। तो इन्वायरमेंट से रिलेटेड अगर आपके सामने कोई सवाल आता है और आपको कोई एग्जाम्पल कोट करना है तो एक ब्रीफ में तीन चार लाइन में आप ये फ्लिंट वाटर क्राइसिस वाला एग्जाम्पल कोट कर सकते हो और ये बता सकते हो कि हमारे देश में जो नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल है या सुप्रीम कोर्ट है वो भी इन्वायरमेंटल ज्यूरिस्प्रूडेंस में इस तरीके के जजमेंट्स दे सकता है। ठीक है ना, अपना एक व्यू पॉइंट आप यहाँ पे कोट कर सकते हो इस प्रॉपर एग्जाम्पल के साथ। इस तरीके के एग्जाम्पल्स आपके आंसर्स को डेप्थ देते हैं, वो आपकी डीपनेस इन एजुके, आपकी जो प्रिपरेशन की डीपनेस है वो एग्जामिनर को दिखाते हैं। So thank you for watching friends, I hope आपको ये पर्टिकुलर न्यूज़ पसंद आई हो। Good bye.